अस्सलाम वालेकुम Grade 6, my name is Sadaf and I am your computer teacher. Students, हम लोग पढ़ रहे हैं यूनिट नंबर 1 जिसका नाम है internet. और स्टूडेंट्स, आज के लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले हैं internet के advantages एंड disadvantages. तो चलिए लेक्चर शुरू करते हैं। जी स्टूडेंट्स, हम लोग पढ़ रहे हैं internet के बारे में और आज का हमारा टॉपिक है internet के advantages एंड disadvantages. आज हम देखने वाले हैं कि internet के क्या पॉजिटिव यूजेस हैं और क्या नेगेटिव यूजेस हैं। तो चलिए शुरू करते हैं advantages के साथ। तो स्टूडेंट्स, हम लोग सबसे पहले पढ़ने वाले हैं advantages ऑफ internet, जिसमें हम सबसे पहले देखेंगे you can find any type of information over internet. आप लोगों को internet पर कोई सी भी इंफॉर्मेशन मिल सकती है। स्टूडेंट्स, अगर आप लोगों को कोई भी प्रॉब्लम आ रही है अपनी असाइनमेंट्स बनाने में, या फिर आपकी मदर घर पे नहीं है और आप कुछ कुक करना चाह रहे हैं और आप लोगों को कुकिंग नहीं आ रही, तो स्टूडेंट्स ये सारी चीज़ें आप लोग सर्च कर सकते हैं internet पर। और हम लोगों ने देखा था कि किस तरह से आप लोग internet पर चीज़ों को सर्च करते हैं। हम यूज़ करते हैं सर्च इंजन्स, जैसे कि गूगल सर्च इंजन यूज़ करते हैं हम, उसके अलावा याहू या बिंग यूज़ करते हैं, याद है ना आपको? तो स्टूडेंट्स, हम लोग गूगल पर कोई भी इंफॉर्मेशन सर्च कर सकते हैं, किसी भी वेबसाइट को सर्च कर सकते हैं। आगे देखिए, you can buy and sell goods over internet. हम लोगों ने पढ़ी थी ई कॉमर्स, याद है सर्विसेज ऑफ internet में हम लोगों ने पढ़ा था ई कॉमर्स क्या होती है। स्टूडेंट्स, आप लोग Online चीज़ों को बाय कर सकते हैं और सेल कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, you can pay bills and read newspapers. Students, अब आप लोगों को बैंक्स में लाइंस में लग के बिल पे नहीं करना पड़ता, बल्कि आप लोग अपने घरों में बैठ के अपनी Online एप्लीकेशन से मोबाइल पर ही अपने बिल्स पे कर सकते हैं। और इसके अलावा आप लोग न्यूज़पेपर्स या मैगजीन जो भी आप लोग पढ़ना चाहें आप लोग किसी भी टाइम पढ़ सकते हैं, ठीक है। आगे देखिए, नेक्स्ट एडवांटेज देखिए students, you can easily download songs, movies and play games. तो स्टूडेंट्स, हमारे लिए internet बहुत बड़ा इंटरटेनमेंट का जरिया भी है। हम लोग जब चाहे इसके ऊपर गेम्स खेल सकते हैं, हम लोग सॉन्ग सुन सकते हैं, मूवीज देख सकते हैं, कार्टून्स भी देख सकते हैं और स्टूडेंट्स हम लोगों ने डाउनलोड भी कर सकते हैं। डाउनलोड करने का मतलब क्या होता है स्टूडेंट्स, यानी कि अगर आप लोगों के पास कुछ टाइम के बाद internet नहीं भी होता तो जो चीज़ आप लोगों ने डाउनलोड की होती है स्टूडेंट्स, आप लोग उसे internet के बगैर भी एक्सेस कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप लोगों ने कोई मूवी या कोई सॉन्ग डाउनलोड किया है तो स्टूडेंट्स ज़रूरी नहीं है कि उसके बाद भी आपके पास internet हो तो ही वो प्ले हो सके। उसके बाद अगर आप लोगों के पास internet नहीं भी है, क्योंकि वो चीज़ आपके कंप्यूटर में डाउनलोड हो चुकी है, इसलिए आप लोग उसको बाद में भी एक्सेस कर सकते हैं। आगे देखिए, you can fill online forms over internet. Students, हम लोग Online फॉर्म्स भी फिल कर सकते हैं internet पर।
आप लोगों ने देखा होगा स्टूडेंट्स, सर्वे फॉर्म्स के बारे में तो आपको पता होगा, पता है ना? तो जब internet नहीं था तो स्टूडेंट्स क्या होता था, कोई भी सर्वे किसी ने फिल करवाना होता था तो वो बारी-बारी सबके घरों में जाकर उस सर्वे को फिल करवाया जाता था। लेकिन स्टूडेंट्स internet ने हमारी इस एफर्ट को बहुत कम कर दिया है और अब क्या होता है, अब हम लोग Online ही लोगों से सर्वे फॉर्म्स फिल करवा सकते हैं और हम लोग Online उन सर्वे फॉर्म्स को फिल भी कर सकते हैं। आगे देखिए, you can buy tickets online using internet. Students ये किन टिकट्स की बात हो रही है? ये सिनेमा की टिकट्स भी हो सकती हैं, ये एयरलाइन की टिकट्स भी हो सकती हैं, ये बसेस की टिकट्स भी हो सकती हैं, ट्रेन्स की टिकट्स भी हो सकती हैं। स्टूडेंट्स हम लोगों को बस स्टेशन पर या रेलवे स्टेशन पर पहले से जाना नहीं पड़ता अपने टिकट्स को बुक करवाने के लिए, बल्कि हम लोग क्या करते हैं, Online ही पहले ट्रेन्स और एरोप्लेन्स की हम लोग टाइमिंग्स वगैरह देख लेते हैं और उसके हिसाब से हम लोग अपनी टिकट्स को भी बुक करवा सकते हैं। उसी तरह से स्टूडेंट्स आप लोग सिनेमा के टिकट्स को भी पहले से बुक करवा सकते हैं internet के थ्रू। आगे देखिए, you can chat with your friends. Students आप लोग अपने दोस्तों के साथ चैट कर सकते हैं। अगर internet ना हो तो आप लोगों ने अपने फ्रेंड से बात करनी हो तो आप क्या करते, आप उसके घर पे जाते, इसी तरह से उससे मिलते और बात करते ना। तो स्टूडेंट्स इससे क्या होता है, इससे आपका भी टाइम वेस्ट होता है और उसका भी टाइम वेस्ट होता है। तो स्टूडेंट्स internet को यूज करते हुए आप लोग कोई भी इंपॉर्टेंट बात आप उसे चैटिंग एप्लीकेशंस के थ्रू कर सकते हैं। जैसे कि हम लोगों ने चैटिंग एप्लीकेशंस के बारे में बात की थी, जैसे व्हाट्सएप है, जैसे टेलीग्राम है, जैसे कि फेसबुक है। तो स्टूडेंट्स इन एप्लीकेशंस के जरिए आप लोग अपने दोस्तों से कनेक्टेड रहते हैं, उनसे मिले बगैर भी, ठीक है। हो सकता है कि आपका कोई दोस्त किसी दूसरे शहर में रहता हो जिससे आप लोग बहुत ज़्यादा फ्रिक्वेंटली मिल नहीं सकते। तो स्टूडेंट्स आप लोग फिर क्या करते हैं, आप लोग इन एप्लीकेशंस के जरिए उससे चैटिंग कर सकते हैं, वीडियो कॉलिंग कर सकते हैं, फ़ोन कॉल्स भी कर सकते हैं। आगे देखिए, you can easily search and read books online. तो स्टूडेंट्स कई बार हम लोगों को फिजिकल बुक्स अगर नहीं मिल रही हैं तो आप लोग उनको internet पर भी सर्च कर सकते हैं ई बुक्स की सूरत में, ठीक है। ई बुक्स हम लोगों ने लास्ट लेक्चर में पढ़ा था काफी डिटेल में कि ई बुक्स क्या होती हैं। ई बुक्स होती हैं इलेक्ट्रॉनिक बुक्स, ठीक है। आप लोगों को ई बुक्स के लिए पे नहीं करना पड़ता और अगर कुछ बुक्स के लिए आप लोगों को पे करना पड़ता है तो वो फिजिकल बुक्स की निस्बत उनकी कॉस्ट बहुत कम होती है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स इस तरह से आप लोगों को ई बुक्स काफी कॉस्ट इफेक्टिव भी पड़ती हैं। तो स्टूडेंट्स ये थे कुछ एडवांटेजेस जो कि हम लोगों को मिलते हैं internet से, ठीक है। कि आप लोग internet को यूज करते हुए इंफॉर्मेशन सर्च कर सकते हैं, अपनी चीज़ों को खरीद सकते हैं, बेच सकते हैं। इसके अलावा आप लोग अपने दोस्तों से बात कर सकते हैं, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर सकते हैं, चैटिंग कर सकते हैं। और स्टूडेंट्स और हम लोग क्या कर सकते हैं, इंटरटेनमेंट का भी बहुत बड़ा ज़रिया है internet. आप लोग गेम्स खेल सकते हैं, इसके अलावा आप लोग म्यूज़िक सुन सकते हैं और अपने कंप्यूटर्स और अपने लैपटॉप्स पर मूवीज़ या फिर कार्टून्स वगैरह भी देख सकते हैं, ठीक है।
आगे देखिए स्टूडेंट्स, अब हम पढ़ने वाले हैं internet को यूज़ करने के कुछ डिसएडवांटेजेस। तो चलिए मेरे साथ। स्टूडेंट्स, अभी तक हम लोगों ने पढ़े हैं internet के advantages और आप लोगों को पता है हर चीज़ के पॉजिटिव पर्सपेक्टिव भी होता है और उसका नेगेटिव पर्सपेक्टिव भी होता है, ठीक है। अब हम देखने वाले हैं internet का नेगेटिव पर्सपेक्टिव, यानी कि internet के नेगेटिव यूजेस क्या हैं। तो चलिए स्टूडेंट्स देखिए मेरे साथ। वायरस थ्रेट। स्टूडेंट्स, सबसे बड़ा डिसएडवांटेज जो है internet का वो है वायरस थ्रेट। देखिए वायरस थ्रेट क्या होता है। Virus threat is a big problem to your computer. ये हमारे कंप्यूटर के लिए बहुत बड़ा मसला बन सकता है। देखिए, when you open a corrupted website, जब भी आप लोग किसी करप्टेड वेबसाइट को ओपन करते हैं तो स्टूडेंट्स क्या होता है, viruses can attack your computer system. तो हमारे कंप्यूटर सिस्टम को वायरसेस अटैक करते हैं। सबसे पहले आप लोग मुझे बताएं वायरस क्या होता है। स्टूडेंट्स, वायरस एक ऐसी फाइल होती है जो कि आपके कंप्यूटर सिस्टम को करप्ट करती है और आपके कंप्यूटर सिस्टम के प्रोसेसिंग को भी स्लो डाउन कर देती है। इसके अलावा स्टूडेंट्स, ये आपकी डेटा फाइल्स को भी करप्ट कर सकती है और आपकी सेंसिटिव इंफॉर्मेशन को भी स्टील कर सकती है, ठीक है। इतने ज़्यादा नुकसानात हैं वायरसेस के। और स्टूडेंट्स, जब आप लोग करप्टेड वेबसाइट को जो कि सिक्योर नहीं होती स्टूडेंट्स, उनको जब आप लोग एक्सेस करने की कोशिश करते हैं तो आप लोगों के कंप्यूटर में वायरसेस आ सकते हैं जो कि आपकी फाइल्स को करप्ट कर सकते हैं, आपके कंप्यूटर की स्पीड को भी स्लो डाउन कर सकते हैं और भी स्टूडेंट्स ये कंप्यूटर को काफ़ी सारे नुकसानात पहुंचा सकते हैं। आगे देखिए, Hackers can try to hack your computer system and steal your sensitive information. Hackers आपके इंफॉर्मेशन को चुराने के लिए स्टूडेंट्स या आपके इंफॉर्मेशन को एक्सेस करने के लिए क्या करते हैं, आपके कंप्यूटर सिस्टम को हैक करने की कोशिश कर सकते हैं नेटवर्क के थ्रू। अगर आप लोगों का कंप्यूटर किसी नेटवर्क पर नहीं है स्टूडेंट्स तो हैकर्स को काफ़ी मुश्किल हो जाएगी आपके कंप्यूटर तक पहुंचने में। लेकिन स्टूडेंट्स, अगर आप लोगों का कंप्यूटर internet के साथ कनेक्टेड है या फिर किसी प्राइवेट लैन या वैन के साथ कनेक्टेड है तो स्टूडेंट्स हैकर्स को काफ़ी आसानी हो जाती है दूसरे कंप्यूटर्स के ज़रिए आपके कंप्यूटर्स को एक्सेस करने के लिए। देखिए हैकिंग क्या होती है। The process of illegally gaining access to someone's computer system. तो स्टूडेंट्स, ऐसी एक्सेस जो कि हम लोग किसी और के कंप्यूटर सिस्टम पर हासिल करते हैं किस तरह से, इलीगली, ठीक है, उसे हम कहते हैं हैकिंग। हैकिंग बहुत बुरी चीज़ है और ये इलीगल है, लेकिन फिर भी स्टूडेंट्स कुछ लोग आपकी इंफॉर्मेशन को स्टील करने की कोशिश कर सकते हैं, आपके एटीएम्स वगैरह के पिन्स को स्टील कर सकते हैं, आपके सोशल मीडिया के कोई पासवर्ड्स वगैरह को स्टील करने की कोशिश कर सकते हैं। तो स्टूडेंट्स उन लोगों को जो कि ये काम करते हैं उन्हें हम कहते हैं हैकर्स, और इस एक्टिविटी को स्टूडेंट्स कहा जाता है हैकिंग, ठीक है। तो अगर आप लोगों का कंप्यूटर internet पर है या फिर आप लोगों का कंप्यूटर किसी और नेटवर्क पर मौजूद है तो स्टूडेंट्स हैकिंग के चांसेस भी काफ़ी ज़्यादा होते हैं। नेक्स्ट देखिए, जी स्टूडेंट्स, आगे देखिए, Loss of personal information may be a major drawback for internet. यानी कि स्टूडेंट्स आप लोगों की पर्सनल इंफॉर्मेशन का लॉस भी हो सकता है internet के थ्रू। वही बात जो कि हम लोगों ने पहले की थी कि हैकर्स क्या करते हैं, आपके कंप्यूटर सिस्टम को एक्सेस करने की कोशिश करते हैं और स्टूडेंट्स उसी के ज़रिए आप लोगों की पर्सनल इंफॉर्मेशन का लॉस भी हो सकता है। इसके अलावा स्टूडेंट्स कई एप्लीकेशन होती हैं जो कि हमसे हमारी पर्सनल इंफॉर्मेशन मांगती हैं और उन्हें बाद में सेल कर दिया जाता है या फिर उसका मिसयूज़ किया जाता है। तो जब हमारा कंप्यूटर सिस्टम internet से कनेक्टेड ही नहीं होगा और हम लोग इस तरह की एप्लीकेशंस को अपनी पर्सनल इंफॉर्मेशन नहीं देंगे तो स्टूडेंट्स हम ज़्यादा सिक्योर रह सकते हैं ना। जी आगे देखिए, Continuous use of internet is bad for one's mental ability. Students इसका क्या मतलब है, हमें बहुत ज़्यादा internet पर रिलाय भी नहीं करना चाहिए। वो क्यों? क्योंकि स्टूडेंट्स जब आप लोग छोटी से छोटी इन्फॉर्मेशन के लिए गूगल पे सर्च करते हैं तो क्या होता है, आप लोग अपने आप से सोचना ही बंद कर देते हैं और आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा रिलाय करते हैं internet पर, ठीक है, जो कि बहुत गलत बात है और आप लोगों की मेंटल एबिलिटी इससे इफ़ेक्ट हो सकती है। स्टूडेंट्स इसके अलावा हम लोग जो Online गेम्स खेलते हैं, अगर हम लोग बहुत ज़्यादा Online गेम्स खेलेंगे तो हम लोग फिजिकल स्पोर्ट ज़ाहिर नहीं खेलेंगे, ठीक है। आप लोग अगर Online क्रिकेट गेम खेलते हैं तो आप लोग फिजिकल क्रिकेट गेम नहीं खेलते स्टूडेंट्स, तो उससे क्या फ़र्क पड़ता है, आप लोगों की फिजिकल एबिलिटी पर भी इफेक्ट आ सकता है, ठीक है। आप लोग उतने एक्टिव नहीं रहते और एक ही काम अगर आपने बैठ कर ही किए जाना है तो स्टूडेंट्स आप लोगों की फिजिकल हेल्थ पर भी उससे फ़र्क पड़ता है, ठीक है। और स्टूडेंट्स ये वेस्टेज ऑफ टाइम भी है। अगर आप लोग फजूल में internet यूज़ करते रहेंगे, आप लोग पढ़ाई नहीं करेंगे और आप लोग सिर्फ मूवीज़ देखेंगे और गेम्स खेलेंगे तो स्टूडेंट्स इससे तो आपका टाइम भी वेस्ट होता है ना। जो टाइम आपको पढ़ाई पे लगाना चाहिए वो टाइम आप internet पे लगा रहे हैं, तो ये तो बहुत गलत बात है, ठीक है। तो स्टूडेंट्स ये थे कुछ advantages और disadvantages ऑफ internet. मुझे उम्मीद है कि आप लोगों को अच्छे से समझ आ गया होगा। स्टूडेंट्स इस टॉपिक के साथ ही हमारा ये चैप्टर हो चुका है फिनिश। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोगों ने इसकी एक्सरसाइज को शुरू करना है, तो तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा स्टूडेंट्स। अल्लाह हाफिज़।